नमस्कार, मैं Dr Santosh Kumar, Kolkata में Orthopaedic and joint replacement surgeon हूँ एवं poorva International Orthopaedic Foundation को हेड करता हूँ। तो हमारी ये कोशिश रहती है कि जो भी नवीनतम हो, जो भी सबसे एडवांस्ड हो इस दुनिया में ऑर्थोपेडिक्स एंड जॉइंट रिप्लेसमेंट में, वो हम ईस्टर्न India एवं हमारे पड़ोसी देशों के लोगों को मुहैया कराएं, उपलब्ध कराएं एवं मोस्ट अफोर्डेबल रेट्स में उपलब्ध कराएं। इसी चीज़ को सोच करके हमने इस फाउंडेशन का नाम भी poorva International Orthopaedic Foundation रखा था, ताकि हम पूरे पूर्वी भारत के लोगों एवं पड़ोसी देशों को भी हम लोग सर्व कर सकें। तो इसके पहले भी हमने बहुत सारे वीडियोस हमने जारी किए हैं जिसमें हमने joint replacement, hip replacement, knee replacement ये सब के बारे में परिचर्चा की है। तो आज जो डिस्कस करेंगे कि joint replacement, specially knee replacement, hip replacement, knee replacement में या हिप रिप्लेसमेंट में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है। लोग अक्सर ये समझते हैं कि मैं सबसे अच्छा वाला ब्रांड का नी इम्प्लांट ले लूँ तो हमारा सब कुछ ठीक हो जाएगा। लोग इस पर ज़्यादा दिमाग लगाते हैं कि कौन सा ब्रांड सबसे अच्छा है, ब्रांड ए या ब्रांड बी, ब्रांड एक्स या ब्रांड वाई, इस पे ज़्यादा दिमाग लगाते हैं और लोग सोचते हैं कि मैं ये ब्रांड का ले लूँगा, बस ये सबसे अच्छा हो जाएगा। वेल, ब्रांड तो अच्छा होना ही चाहिए, नो डाउट अबाउट that, पर ब्रांड ही सब कुछ नहीं है, ब्रांड ही सब कुछ नहीं है। मतलब जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है जॉइंट रिप्लेसमेंट में वो है प्रेसिजन, मतलब कितने एक्यूरेटली ऑपरेशन को किया जाता है, कि उसमें मिलीमीटर्स, डिग्रीज, बैलेंसिंग, इम्प्लांट्स के प्लेसमेंट, ये सब ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है, सर्जन की दक्षता, सर्जन के एक्सपर्टीज़ जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये हमेशा याद रखना पड़ेगा कि सर्जन की दक्षता का कोई विकल्प नहीं है। केवल ब्रांड ए या ब्रांड बी पर रिजल्ट डिपेंड नहीं करता, सर्जिकल टेक्निक पर डिपेंड करता है। एक अच्छा सर्जन हमेशा कोशिश करता है ज़्यादा से ज़्यादा एक्यूरेट तरीके से चीज़ों को करने की। एक अच्छा सर्जन हमेशा ऑब्जर्व करता है कि रिजल्ट्स कैसे हो रहे हैं और हम इसे कैसे सुधार सकते हैं। हमेशा ऑब्जर्वेशन भी एक एसेंशियल पार्ट होता है। इसके साथ दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है सीमेंटेशन टेक्निक। मतलब knee replacement में इम्प्लांट्स जो हड्डी में चिपकाए जाते हैं, लगाए जाते हैं, तो वो बोन सीमेंट से लगाया जाता है। और ये बोन सीमेंट एक डाई मटेरियल है, एक पाउडर और एक लिक्विड को मिला करके बोन सीमेंट मिलता है, जिससे कि एक डाई मटेरियल बनता है और उससे हम हड्डी के ऊपर इम्प्लांट को चिपकाते हैं। और ये 10 मिनट में पूरा सॉलिड सेट हो जाता है, जितना मजबूत होना होता है संग संग 10 मिनट में हो जाता है। तो इसको हम लोग सीमेंटेड knee replacement बोलते हैं और 95 टू 99% knee replacement सीमेंटेड ही होते हैं। बोन सीमेंट जो है ये, इसका भी एक इवोल्यूशन हुआ है। पहले वो लो विस्कोसिटी सीमेंट्स यूज होते थे, इसके बाद मीडियम विस्कोसिटी, और आज जो यूज़ हो रहे हैं हाई विस्कोसिटी सीमेंट्स यूज़ हो रहे हैं। इसके साथ हम vacuum assisted cement mixing techniques use कर रहे हैं। Vacuum assisted cement mixing technique से कन्वेंशनल टेक्निक से क्या डिफरेंस है? कन्वेंशनल टेक्निक में वो पाउडर और लिक्विड को आम तरीके से मिलाया जाता था, और अब वैक्यूम असिस्टेड सीमेंट मिक्सिंग में उसको पूरे वैक्यूम में मिलाया जाता है ताकि कंप्लीट मिक्सिंग हो, ताकि उसकी क्वालिटी, उसकी गुणवत्ता और इम्प्रूव्ड हो और कोई एयर उसमें मिक्स ना हो, और उसके बाद फिर वो सीमेंटेशन को तैयार किया जाता है। तो इसे ये बोलते हैं वैक्यूम असिस्टेड सीमेंट। इससे इम्प्लांट की आयु और भी बढ़ती है, इम्प्लांट और भी दीर्घायु होती है और इसकी लॉन्गिटिविटी, सर्वाइवरशिप और भी बढ़ती है। प्रेसिजन जैसा कि मैंने बोला सबसे इंपॉर्टेंट है। तो पहले जो कन्वेंशनल इंस्ट्रूमेंट्स थे वो मैनुअल इंस्ट्रूमेंट्स थे, आज भी हैं और काफ़ी यूज़ होते हैं और वे अच्छे हैं इससे। और लेकिन इम्प्रूवमेंट का तो कोई एंड नहीं है, हमें हमेशा कोशिश करेंगे और बेहतर क्या हो सकता है। तो इसके बाद फिर आए computer assisted surgery, navigated surgery. Navigated surgery में वो एक कंप्यूटर असिस्टेड सर्जरी है और हमने यहाँ पर कलकत्ता में 2012-13 में orthopilot नामक नेविगेशन, जो दुनिया का सबसे एडवांस नेविगेशन सिस्टम था, उससे हमने सर्जरी शुरू की थी। इसके बाद फिर आए पेशेंट स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट, जिसको कि आम भाषा में कस्टम इंस्ट्रूमेंट्स बोलते हैं। तो इसमें क्या है कि सीटी स्कैन, एमआरआई अपने घुटने का करके फिर उसको भेजा जाता था, उसके अनुसार वो इंस्ट्रूमेंट बन के आ जाते थे और उसके अनुसार फिर इम्प्लांट्स के प्लेसमेंट में सहायता मिलती थी, साइजिंग पहले से हमें पता हो जाता था। तो ये सब पैरेलली डेवलप होते रहे और आज जो हमारे पास आया है वो दुनिया की सबसे एडवांस सिस्टम, जिसे कि हम रोबोटिक आर्म बोलते हैं। वेल, कंप्यूटर असिस्टेड नेविगेशन में क्या था कि हम प्लानिंग नेविगेशन से करते थे और इसके बाद फिर सर्जरी सर्जन जो है वो सौ से इंस्ट्रूमेंट से करते थे। तो उसमें फिर भी एक ह्यूमन एरर की चांस कभी-कभी होती थी, तो उसको भी एलिमिनेट करने के लिए अब रोबोटिक आर्म से होता है। मतलब प्लानिंग नेविगेशन से कंप्यूटर असिस्टेड होकर के फिर रोबोटिक आर्म होता है, जिसको कि सारे प्लानिंग प्लानिंग के डेटा फीड कर दिए जाते हैं और वो रोबोटिक आर्म पूरा बोन प्रिपरेशन करता है, जिससे कि इम्प्लांट्स बैठाया जाता है। वो रोबोटिक आर्म पहले से साइजिंग कर देता है इम्प्लांट्स का, कौन से साइज़ के इम्प्लांट्स लगेंगे आप पे, और वो रोबोटिक आर्म पूरा प्लानिंग के अनुसार वो एग्जीक्यूट कर देता है। तो ये रोबोटिक आर्म भी तीन तरीके के होते हैं। एक है पैसिव, जिसमें कि सर्जन को हाथ में रोबोटिक आर्म पकड़ के रहना पड़ता है और इसके बाद फिर वो ऑपरेशन करता है। दूसरा है सेमी एक्टिव, जिसमें कि रोबोटिक आर्म इंस्ट्रूमेंट्स को लगा देते हैं, फिर सर्जन को सौ से हाथ से उसको पकड़ के चलाना पड़ता है। और तीसरा जो हमारे पास आज है वो दुनिया का सबसे एडवांस्ड नवीनतम है, वो है fully active and automatic robot, जिसमें कि हम पहले से सीटी स्कैन में प्लानिंग करके, नेविगेशन से हम लोग प्लानिंग करके वो डेटा हम रोबोटिक आर्म को दे देते हैं और रोबोटिक आर्म पूरा तैयारी कर देता है, बोन प्रिपरेशन कर देता है, कहाँ पे कितना मिलीमीटर्स क्या करना है, कितना डिग्री, कितना कौन सा साइज ऑफ इम्प्लांट, सब कुछ रोबोटिक आर्म कर देता है। तो इससे कोई ह्यूमन एरर की संभावना नहीं रहती, कोई मानवीय भूल की कोई संभावना नहीं रहती है। और इससे बहुत से फ़ायदे हैं। पहला ये कि ये सिस्टम जो फुल्ली एक्टिव रोबोटिक सिस्टम है, ये कम कट के ऑपरेशन होता है, ब्लड लॉस यानी खून के बहाव का मतलब खून लॉस कम होता है, ब्लड लॉस कम होता है। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट है कि ऑपरेशन के बाद दर्द बहुत कम होता है और रिकवरी बहुत फास्ट होता है। There is accelerated recovery after this joint replacement. तो हमें ये कहते हुए बहुत गर्व होता है कि हम दुनिया का सबसे पहला, सबसे नवीनतम एडवांस रोबोटिक सिस्टम जिसे हम एक्टिव रोबोट बोलते हैं, fully active and automatic robot हम Kolkata में इस्तेमाल कर रहे हैं। और आप जहाँ भी हों आप ज़रूर हमें आपको सेवा करने का मौका दें, ताकि हम आपको world's best, most advanced, safest and most predictable knee replacement हम आपको दे सकें। और हमारी ये भी कोशिश है कि हम जो सबसे एडवांस चीज़ें आपको देंगे उसके साथ वो अफोर्डेबल भी होना चाहिए, मतलब वो जनसाधारण के पहुंच में होना चाहिए आर्थिक रूप से। तो ये हम हमेशा कोशिश करेंगे। तो हमारा जो रोबोटिक सर्जरी है वो नॉर्मल सर्जरी से कुछ खास ज़्यादा महंगा भी नहीं है और ऑलमोस्ट सेम खर्च में ही हो जाता है। तो आप ज़रूर हमारे पास आएँ, Kolkata आएँ और हमें आप क्या सेवा करने का मौका दें। आपका कोई भी क्वेरी हो तो हमें मेल कर सकते हैं, email कर सकते हैं santdr@gmail.com, अथवा हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं six two eight double nine six double two seven one. मैं व्हाट्सएप नंबर फिर से एक बार बोल रहा हूँ, six two eight double nine six double two seven one. धन्यवाद।